नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। पाठ ग्यारह, आधारिक संरचना का पार्ट तीन। हम Part - 1 और Part - 2 पढ़ चुके हैं पहले। अड़तीस प्रश्न हमने पढ़ लिए हैं। अब ये प्रश्न उनतालीस है आज। आर्थिक आधारिक संरचना के बारे में बताइए, क्या होती है आर्थिक आधारिक संरचना? नंबर वन, यह सीधे देश की आर्थिक प्रणाली अर्थव्यवस्था को सहारा समर्थन देती है। नंबर दो, यह उत्पादन के पैमाने को बढ़ाती है। नंबर तीन, यह भौतिक पूंजी के भंडार को बढ़ाती है। नंबर चार, यह आर्थिक विकास की गति को बढ़ाती है। इसके उदाहरण कौन-कौन से आर्थिक आधारिक संरचना के? ऊर्जा, परिवहन, संचार, जो अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी होते हैं। प्रश्न चालीस, सामाजिक आधारिक संरचना क्या है? यह अर्थ यह अप्रत्यक्ष रूप से आर्थिक प्रणाली अर्थव्यवस्था को सहारा समर्थन देती है। यह अप्रत्यक्ष रूप से देती है, वो प्रत्यक्ष रूप से देते हैं। नंबर दो, यह जनशक्ति मानव शक्ति की क्षमता को बढ़ाता है। तीन, यह मानव पूंजी का भंडार बढ़ाता है। नंबर चार, यह मानव के विकास को बढ़ाता है। नंबर पाँच, उदाहरण इसके देखते हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये सब क्या है? सामाजिक आधारित संरचना जो मान, मानव के कल्याण से संबंधित है डायरेक्ट। प्रश्न इकतालीस, युक्ति युक्त और अल्पांश विक्रय किसे कहते हैं? युक्ति युक्त सामरिक बिक्री सामान्यतः निजीकरण की एक प्रक्रिया है जिसमें एक बड़ा भाग अर्थात एक सरकारी संस्था में कम से कम इक्यावन प्रतिशत या उससे अधिक के शेयर उच्च बोली लगाने वाले को बेच दिए जाते हैं। ऐसा करने से संस्था के प्रबंधन की जिम्मेदारी किसको मिल जाती है? निजी या स्वचालित व्यक्तियों को मिल जाती है, क्योंकि सरकार क्या करेगी, इक्यावन परसेंट अपने शेयर किसी को बेच देती है तो वही कंपनी का मालिक हो जाता है। इसके विपरीत अल्पांश विक्रय सरकार थोड़े से शेयर बेचती है जबकि कम से कम इक्यावन प्रतिशत शेयर प्रबंधन के नियंत्रण के लिए अपने पास रखती है सरकार। तो अल्पांश बिक्री में तो क्या होता है, सरकार इक्यावन प्रतिशत शेयर खुद के पास रखती है, बाकी मार्केट में बेच सकती है। और युक्तियुक्त उसमें बिक्री में क्या होता है कि वो इक्यावन प्रतिशत शेयर प्राइवेट सेक्टर को बेचकर प्रबंधन भी उसको दे देती है। ऐसा कम करने से कंपनियों के सरकारी क्षेत्र की प्रतिष्ठा अस्त व्यस्त नहीं होती है। किसमें नहीं होती है? अल्पांश बिक्री में नहीं होती है, जबकि युक्तियुक्त बिक्री में सरकारी कंपनियों की साख गिरती है।